हेलो चिल्डरेन आज मैं आपको हिंदी में अमात्रिक सब्द समझाने चल रही हूँ इसको ध्यान से समझिएगा अमात्रिक मीन्स होता है जिस सब्द में कोई मात्रा ना हो जिस सब्द में कोई भी मात्रा नहीं होती है उसे अमात्रिक सब्द कहते हैं तो आज हम आपको बताएंगे दो वर्डों से बने हुए सब्द जैसे हम दो अच्छर को एक साथ जोड़ते हैं तो एक सब्द तयार होता है तो आज आपको हम उसी के बारे में बताएंगे जैसे है का है और का में हम ये जोड का निसान है का में हम ला मिला देंगे तो क्या तयार होगा बच्चो कल ये का में ला जोडेंगे तो कल तयार होगा इसके बाद है बा में ला जोडेंगे तो हमारा एक सब्द तयार होगा बल इसके बाद चा में हम ला जोडेंगे तो चल चा में ला जोडेंगे तो चल तयार होगा ये भी एक सब्द है ना में ला जोडेंगे तो नल नल जानते हो ना बच्चो नल जिसमें हम पानी पीते हैं तो वो नल है ना ला नल ना में भा जोडेंगे तो क्या हो जाएगा बच्चो ना भ नभ नभ मीज आकास इसके बाद है रा रा में था जोडेंगे तो तयार होगा रथ ये रा में था जोडेंगे तो हमारा क्या नया सब्द तयार होगा रथ बब में सा जोडेंगे तो होगा बस बस तो जानते हो ना बच्चो जिसमें आप लोग इसकूल आते जाते हो तो वो हमारा बब और सा जोड के बस बस तयार हुआ इसके बाद है घा र घा में रा जोडेंगे तो घर बस पी तो बैटके आप घर जाते हो ना और घर सी इसकूल आते हो तो घा और र रा मिला के घर आ में बाद जोडेंगे तो अब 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 तयार होगा अब भी एक सब्द है का में बाद जोडेंगे तो क्या तयार होगा बच्चो कब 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 इसके बाद है जा जा में बाद जोडेंगे तो जा ब जब तो ऐसे ही बनेंगे दो वर्डों से ये बनेंगुए सब्द है का में लाजोडा तो कल तयार हुआ बा में लाजोडते हैं तो बल चा में लाजोडेंगे तो चल ना में लाजोडेंगे तो नल ना में भा को जोडेंगे नब रा में था जोड़ेंगे रत बा में सा जोड़ेंगे बस घा में रा जोड़ेंगे तो घर आ में बा जोड़ेंगे तो अब का में बा जोड़ेंगे कब जा में बाक जोड़ते हैं तो जब तयार होता है ऐसे ही ये सब आपके अमात्रीक सब्द हैं इसमें कोई मात्रा नहीं है कोई भी मात्रा नहीं है तो जैसे ये बच्चों दो वर्डों से बने हुए सब्द हैं इसी तरह के दो वर्डों से बने हुए सब्द आप अपनी कॉपी में लिख कर मेरे नमबर पे सेंड कर दीजेगा ओके चिल्डेन बाई